नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं ग्रैंड धर्मा सन्मार्ग हर्याली अमस्या स्रावन महा के कृष्ण पक्ष की अमस्या को कहते हैं और इस अमस्या के दिन पेड़ पौधे अपने हाथों से लगाने से पित्री तो समाप्त हो जाते हैं पित्रे तिप्त होते हैं मुस्किलें कम होती है लेकिन इस दिन अगर नमक का प्रियोग किया जाए तो ये प्रियोग आपके जीवन में खुजियां बर सकता है नमक तो हर किसी के घर में होता है और नमक नकात्मक उरजाओं से बचाता भी है और जीवन में खुजियों को बढ़ाता भी है आज हम नमक के छोटे छोटे प्रयोग बताएंगे जो आपके जीवन की हर परेसानियों को दूर करेगा लेकिन घर के किस कोने में नमक रखें कि जीवन की मुश्किले जल्दी खत्म हो जाए आपकी जो मुश्किल परेसानियों से भरा वक्त है वो जल्दी खत्म हो जाए तो चली जानते हैं नमक क्या क्या कर सकता है देखिए नमक वैसे तो हर किसी के घर में है और अगर दाल या को बढ़ाता है । नमक ही आयू को घटाता है यानी कि नमक ज्यादा होना सही नहीं है तो कम परियोग बताएंगे नमक चंदर्म और शुक्र दोनों से ही जोड़कर तो जाता है कुछ वैसे तो कुछ विद्वान ये भी कहते हैं यानि कि जोतिस्क में वर्णन आता है कि नमक राहू का प्रतीक है तो चलिए जानते हैं कैसे अपने राहू चंद्रमा और सुक्र को आप बैलेंस करें कि आपके जीवन में आकस्मिक बाधाएं भी नहीं आए और अछ्छा रहें ना हो कि देखी जोतिस्क में किंगी नमक को चंद्रमा और शुक्र का प्रदिन माना जाता है और नमक को यदि आप किसी इस्टील या लोहे के बरतन में रखते हैं तो यहां पर चंद्रमा और सनी का मिलन हो जाएगा सनी का बरतने जो धातु है वह श्टील और लोहा तो क्या होगा चंद्रमा और सनी के मिलन से 20 योग बनता है अब यह योग रोग और सोक का कारण हो जाता है इसलिए भूल कर भी नमक स्टील के बरतन में लोहे में ना रखे नमक को प्लास्टिक में भी नहीं रखना चाहिए हां अगर आपको रखना है तो कांच के ब गरना दुर्भाग और विबात का सूचक है जैसे ही नमक गिर जाए तुरंत पानी डाल कर उसको गला दे और उसको सफाई करके तुरंत इसको ठीक कर लें तो नमक का गिरना सही नहीं है क्योंकि नमक के गिरने से चंद्रमा और सुक्र दोनों कम जोर होता है तो अगर एक द नमक सही है नहीं एक तो आपके किचन में वैसे तो बहुत साई भोजन चकते हैं लेकिन पवित्रता घड़ जाती है आपके खाने की और जब आप किसी भी भोजन को बार बार ऐसे करके जुठाते हैं तो दईता भी आ जाती है इसलिए अगर नमक कम है तो बाद में डालिए सिधे सिधे हाथ से कभी भी भूल कर भी किसी को नमक मत दीजिएगा वरना रिस्ते खराब होते हैं चाहे वो नमक का पैकेट ही क्यों ना हो आप रख दीजिए सामने वाला बैक्ति उठा लेगा क्योंकि आपके संबंद भी गरबर होंगे और साथ ही नमक हातों हाथ देने स आपके जो रिस्तों में प्रेम हैं गर्माहाट है वो समाप्त हो जाता है तो आईए जानते हैं अगर आपको सुखी रहना है तो कुछ बातों का ध्यान रखिए गुरुबार का दिन छोड़ कर हर दिन आप या तो नमक मिलेवे पानी से या फिर फिटकरी मिलेवे पानी से ही घर में पोचा लगवाए बहुत सारे लोग बोलते हैं नमक मिलेवे पानी से हम नहीं लगाना चाहते हैं कोई बात नहीं आप फिटकरी मिलेवे पानी से ही पो प्रिकाव कर सकते हैं इससे सकात्मकता बनी रहती है और जैसे कि नमक और फिटकरी है निगेटिव एनरजी को सोकता है और जब आप हल्दी का चीटा डाल देंगे तो वह उसी तरह से हल्दी भी नकात्मक उठ्जाओं को अटा देता है बरकत होने लगती है मालक्षमी के आने ग्लास में पानी भरें तीम भाग तीन भाग यानि फुल नहीं करना है आपको और उसमें एक चम्मच नमक डाल दें वही नमक जो आप खाने में यूज करते हैं ठीक है अब इस नमक मिलेवे पानी को घर के दक्षिन पस्चिन डिसा में कहीं भी रख दें संबब हो तो इस ग्लास में लाल रंग का धागा या रिबन बांदे या फिर इस ग्लास में आप लाल नेल पॉलिस का भी एक किनारा सा पट्टी बना सकते हैं पट्टी तो समझ रहे होंगे ना बस इधर से उधर आप एक लाइन खीज दें इससे आपके घर में एक तो नकात्मक उर जाएं नहीं आएगी दूसरा खुसियां बढ़ने लगेगी जब लगे कि पानी सूख रहा है तब उसमें पानी डाल सकते हैं और हर महिने या दो महिने में इसको चेंज कीजिए पुराना वाला टॉयलेट में फ्लस करें या गंदे ड्रेन में डाल दें नाले में और फ्रेस भर कर लगता है भारी पंसह लगों ऊच्छा लगेगा है करने मिए रात में सौते तो लगता है उसको मतलब किसी ने कुछ कर दिया है तब ऐसे में काच की कटोरी ले लें याद रखिए कांच की कटोरी लेनी है छोटी से ले लिए आपके घर में अगर कांच की कटोरी नहीं है छोटा सा आपके पास कांच की बढ़नी है तो यह ग्लास एप उसको भी ले सकते हैं अब इसमें नमक रखिए नमक कोई भी ले सकते हैं आप खड़ा नम तो वह समाप्त हो जाएगी और हर सप्ता या हर महीने सप्ता हमने इसलिए कहा क्योंकि बारिस के मौसम में जल्दी ही नमक पानी-पानी हो जाता है अगर पानी-पानी आपको लगा है हो गया है तो पुराना नमक उठा कर ट्रेट वे फ्लेस कर दे और नया नमक उसे भर कर घर परिवार में बहुत प्रेसानी है तेंसन है घर में भारी पंसा लगता है बेवज़े जगरे लड़ाई धन की मुस्किलें लोग बिमार रहने लगे हैं तब एक चोटा सा काम कीजिए अपने डाइनिंग एरिया में एक नमक की डली या फिर आप वैसे फिटकरी भी रख सकते हैं आप कहीं भी छुपा कर रख दें तो आने जाने बाले लोगों के अंदर जो नकात्मक चीजे होंगी वह यह फिटकरी या नमक सोख लेगा नमक भी रख सकते हैं अगर आपको खड़ा नमक मिल जाता है तो कई बार बच्चे जल्दी बीमार हो जाते हैं या किसी की नमक अपने बाय हथली में ले बच्चे के उपर से उल्टा तीन बार या पांच बार वार ले और इसको बेसिन में नमक को पानी के सहारे डाल दे तो इससे क्या होगा ना आपके बच्चे की नजर उतर जाएगी अब आपके घर में कोई हैं जो लंबे समय से बीमार है या वार बार बीमार हो जाते हैं तब क्या करेंगे तब एक काच की कटोरी में ही याद रिखिए हर जगर नमक आपको काच में यूज करना है वैसे आपकी प्लास्टिक का भी यूज कर सकते पर काच जादा आच्छा है तो काच के बार्तन में जो बैक्ती बीमार है उनके सिरहन बेड़ के नीचे आप नमक रख दें और ज्यादा बीमार हैं तो रोज चेंज करें अगर कम बीमार हैं हलकी फुलकी चीजे लगी रहती है तब हर सब्ता इसको फ्लस करते रहें पुराना वाला नमक और फ्रेस नमक रख दें देखिएगा उनका स्वास्त जल्दी ठीक हो जा है चिंताएं रहती है भै रहता है तब दोनों हाथों में थोड़ा थोड़ा नमक लेने कुछ देर बैठिए आराम से बैठ जाईए आंखे बंद कीजिए थोड़ा से रिलैक्स हो यह लंबी लंबी सांसे चोड़िए और फिर जब लगे कि मन सांत हो रहा है तब इस नमक को आप पानी के सहारे बहादेवास वेसिन में इतर दर्मत फेकिएगा नमक इससे क्या होगा आपके मन मस्तिक्स पर जो नकातमक चीजें चाही भी है जो आपके गरहों की चाल विप्रीज चल रही है उनसे भी मुक्ति मिल जाती है वैसे तो नमक अगर आप अपने किचन में आपने डैनिंग एरिया में एक कांच के बरतन में रखकर चार पांच लॉंग रखकर लेकिन इसको ढखिएगा मत खुला रखेगा ढखने से फिर आपको उतने प्रफाव नहीं मिलेंगे जो नकातमक चीजें वो नमक सोखेगा और जो सकातमक चीजें उसको लॉंग और अगर बीमारियां बहुत प्रेशान करें नमक को थोरा कमी घड़ा नमक मत खाईए और आप चाहें तो सेंदा नमक का प्रियोग काना खाने कर सकते हैं इससे बीमारिया थोरी कम प्रेशान करती ठीक है अब अगर आपके चंद्रमा या मंगल आपका कुंडली में कमजोर हो तब जब खाना आप खा रहे हैं नमक कम है तो साधा नमक ना लेकर समुद्री नमक ना लेकर आप उपर से जब भी नमक लेना हो तो सेंधा नमक या काला नमक लेकर खाईए तो आपकी कुंडली का कमजोर मंगल भी बहतर हो जाता है और चंद्रमा भी परेशान नहीं करता मन अगर बहुत बेचैन हो या फिर बहुत परेशानी है उल्जने है जीवन में तब नहाने के पानी में एक चुटकी नमक डाल करना है वैसे बच्चों को भी आप नहाने नाते समय नमक डाल के तो हम आपसे भी दा लेते हैं जानकारी अच्छी लेगे तो प्लीज लाइक कर सब्सक्राइब जरूँ